डाक विभाग ने आठ GDS का रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन निकाल दिया है। अब इसमें बताया जा रहा है कि टेंथ पास केवल मांगा जा रहा है, लेकिन आप लोग ये समझ लीजिए टेंथ पास में आपके पास कौन सा सब्जेक्ट होना चाहिए तभी आप अप्लाई करिएगा, अन्यथा अप्लाई मत करिएगा। क्या एज लिमिट होगी, कैसे अप्लाई करना है और कंप्यूटर का इसमें कौन सा सर्टिफिकेट आपसे मांगा जा रहा है, मांगा जा रहा है कि नहीं मांगा जा रहा है, तो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। चैनल पे पूरा बने रहिएगा, पूरे वीडियो पूरा पूरा देखिएगा, ठीक है। तो देख लीजिए इन्होंने जो रिक्रूटमेंट निकाला है उसका नोटिफिकेशन इन्होंने निकाला है, ये पूरा देख लीजिए। अब ये Gramin Dak Sevak GDS online engagement, ठीक है, जुलाई 2023 का इन्होंने नोटिफिकेशन निकाल दिया है। और इसमें देख लीजिए रजिस्ट्रेशन जो है वो आज से शुरू हो गया है, तीन तारीख से शुरू हो गया, तेईस अगस्त तक चलेगा। और करेक्शन विंडो इनकी चौबीस तारीख से छब्बीस तारीख तक खुली रहेगी। अब देखिए इसमें BPM के लिए है Branch Postmaster और ABPM यानी कि Assistant Branch Postmaster. अब इसमें एक्चुअली बारह हजार से उनतीस हजार तीन सौ अस्सी तक का इनका सैलरी स्लैब है। और वहीं पर Dak Sevak के लिए दस हजार से लेकर चौबीस हजार चार सौ सत्तर यानी कि आपका इन हैंड तीस हजार से पैंतीस हजार के बीच बनेगा। टी आर सी ए सिलेक्ट क्या होता है, तो ये होता है टाइम रिलेटेड कंटिन्यूटी अलायंस, ठीक है। आपको इसमें टाइम के आधार पर सैलरी मिलती है। आप जितनी देर तक काम करेंगे, आपने तीन से चार घंटे काम करना है या आठ घंटे या नौ घंटे, उस प्रकार से आपकी सैलरी बनेगी। अब आप इसमें देख लीजिए कि जॉब प्रोफाइल Branch Postmaster का जॉब प्रोफाइल है, ये आप लोग देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, ठीक है। मेन बात यह है कि इन्होंने जो टेंथ पास मांगा है वो किस सब्जेक्ट में मांगा है, ठीक है। तो टेंथ पास इन्होंने जो मांगा है वो देख लीजिए, आपके पास इंग्लिश और मैथ होना चाहिए, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लीजिए इन्होंने जो मांगी है कि secondary school examination pass certificate tenth standard having pass math and English. लेकिन कोई ये नहीं बता रहा है केवल टेंथ पास डाला जा रहा है। अगर आपके पास टेंथ में मैथ और इंग्लिश है तभी अप्लाई करिएगा, वरना मत अप्लाई करिएगा इसमें, ठीक है। अब अदर क्वालिफिकेशन में ये कंप्यूटर knowledge मांग रहा है, knowledge ऑफ साइकिलिंग मांग रहा है, एडिक्वेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, ठीक है। तो knowledge ऑफ कंप्यूटर आपके पास होनी चाहिए, इसका कोई सर्टिफिकेट नहीं मांग रहा है ये सबसे अच्छी बात है, सर्टिफिकेट नहीं, लेकिन आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, क्योंकि ऑनलाइन वर्क आपसे करवाया जाएगा, इसलिए कंप्यूटर चलाना आना चाहिए। तो ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा। इसमें अप्लाई कैसे करना है, सिलेक्शन क्राइटेरिया इनका जो है वो देख लीजिए। Selection criteria short list engagement basis of merit only, ठीक है, केवल मेरिट पे ही सिलेक्ट करेंगे। आपकी हाई टेंथ में जितनी अच्छी मेरिट होगी आपका सिलेक्शन होने की उतनी अच्छी उम्मीद है, ठीक है। तो टेंथ में अगर आपके अच्छे परसेंट हो तभी अप्लाई करिएगा, वरना मत अप्लाई करिएगा इसमें, क्योंकि लास्ट ईयर भी ऐसे ही हुआ था। अगर आपके सेवेंटी प्लस हैं तभी अप्लाई करिएगा इसमें।
तो ये पूरा नोटिफिकेशन उन्होंने निकाला है। इंग्लिश और मैथ आपकी टेंथ में है तभी अप्लाई करिएगा, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट से है तो इसमें आप अप्लाई नहीं कर सकते, निरस्त हो जाएगा आपका फॉर्म। ये पूरा इनका नोटिफिकेशन है, कैसे अप्लाई करना है। अगर आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने में कोई इश्यू आता है तो आप लोग इनबॉक्स कर सकते हैं। लास्ट डेट ध्यान रखिएगा तेईस अगस्त है, तेईस अगस्त इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। तो चैनल में पहली बार है और आपको लगता है कि इस तरह आपको सही खबर मिले जॉब के रिगार्डिंग, रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग, तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।